Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं pharmacy law and ethics में अपना नेक्स्ट चैप्टर, चैप्टर नंबर 8, जहां पर हम लोग FSSAI है ना, फसाई बोल देते हैं, एक्ट एंड रूल्स के बारे में कुछ समझेंगे। और इसमें भी पूरा फुल डिटेल नहीं है अपने पास, अपने पास स्पेसिफिकली फूड सप्लीमेंट को लेकर के कुछ बातें अपने सिलेबस में मेंशन है, ठीक है ना। जो FSSAI है, यही अपना इसको नॉर्मल लोग बोल देते हैं, actually FSS food safety and standard act, जो अपना 2006 में आया था, उसी के अंदर ये अपना आ, बना हुआ है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं इसको हम लोग। क्या है food safety and standard act, तो जानते हैं इसको हम लोग। ओके, तो क्या कहता है ये, तो शुरुआत करते हैं हम लोग। FSSAI actual में ये है क्या और किसके अंदर है ये। ये डायरेक्ट अपने आप में कोई एक्ट नहीं है, ठीक है। तो ये जो बना हुआ है एक्चुअली वो food safety and standard act 2006, इस एक्ट के अंदर का एक पार्ट है। तो क्या है food safety and standard act, इसको समझते हैं हम लोग पहले थोड़ा सा। The food safety and standard act is applicable to all kinds of food. जितना भी प्रकार का फूड मार्केट में आ रहा है, ठीक है ना, केवल उस फूड को छोड़ दें। कौन सा फूड? जो किसान जैसे गेहूं काट रहा है ना, और किसान उस फूड को छोड़ दें। फिशरमैन जो मछलियां पकड़ रहा है तो बेच रहा है, उसको छोड़ दें अगर, है ना, नेचुरल वाला फॉर्म में आ गया, प्राइमरी फूड हो गया वो, उसको छोड़ के मार्केट में जो भी फूड आ रहा है सब इसके अंदर आ जाते हैं, ठीक है। तो कह रहा है ये एक्ट हर उस फूड पे एप्लीकेबल है, हर उस सब्सटेंस पे एप्लीकेबल है, चाहे वो प्रोसेस्ड हो, प्रोसेस मतलब पैकेट वैकेट में बंद होकर के आते हैं, या पार्शली प्रोसेस्ड हो, कुछ आधे मतलब पूरी पार्शली प्रोसेस्ड मतलब होता है थोड़ा सा पका हुआ होता है, बाद बाकी घर में पकाना पड़ता है। जैसे कि हम कह सकते हैं एक तरह से मैगी है, बना हुआ है, घर में आके बस पानी में खौला दो, मसाला डाल दो, तैयार हो जाती है। तो पार्शली प्रोसेस्ड हो गया। या अनप्रोसेस्ड है, अनप्रोसेस्ड मतलब कच्चा मीट वगैरह रहता है, उसको पैक कर दिया जाता है और मार्केट में अवेलेबल करवाया जाता है, फिर घर में ही पूरा प्रोसेस करके पकाया जाता है। विच इज इंटेंटेड, जिसकी मंशा यह है कि क्या मंशा उसका, इंसानों के कंजप्शन के लिए है, ठीक है ना। किसी भी प्रकार का खाना प्रोसेस्ड, पार्शली प्रोसेस्ड और अनप्रोसेस्ड, और जो कि इंसानों के खाने के लिए है, इंक्लूड्स प्राइमरी फूड, इसके अंदर प्राइमरी फूड भी आता है, except the produce in the hand of a farmer और फिशरमैन। यानी कि जो गेहूं वगैरह है, जब तक वो किसान के हाथ में है, किसान बेच रहा है, उसके ऊपर एक्ट लागू नहीं हो रहा है, एक तरह से हम कह सकते हैं। जैसे ही वो चला गया कहां, होलसेलर, रिटेलर, फिर ये एक्ट लागू हो जाता है उसके ऊपर।
ठीक है, except the produce in the hand of farmer. बात समझ में आ रही है? All types of imported food, सभी प्रकार के, यानी कि प्राइमरी फूड का मतलब समझ गया, प्राइमरी फूड हमारा क्या हो गया, all types of imported food, जो भी फूड हम इंपोर्ट कर रहे हैं, जेनेटिकली मॉडिफाइड फूड, कोई फूड जो जिसमें जीन्स के द्वारा कुछ मॉडिफिकेशन किया हुआ है, ठीक है, और फूड हैविंग जेनेटिक इंग्रेडिएंट्स, या किसी फूड में जेनेटिक इंग्रेडिएंट्स हो, इन्फेंट फूड बच्चों का हो, पैकेज ड्रिंकिंग वाटर, यहां तक कि जो पानी पैक होके आ रहा है वो भी इसके अंदर आता है, अल्कोहलिक ड्रिंक्स हैं, दारू वगैरह है, and also include water used in food, वो पानी भी इस फूड एक्ट के अंदर आता है जिसको मैन्युफैक्चर और प्रिपरेशन के दौरान इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि अच्छा पानी आप इस्तेमाल करेंगे, गंदा पानी इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, ठीक है। अब ये तो बात समझ में आई food safety and standard act क्या कह रहा है, किसके बारे में है। आओ अब देखते हैं हम लोग इन सब चीजों को कर, आ, सही कर रखना चाहता है फूड सेफ्टी एंड स्टैंडर्ड एक्ट, उसको करेगा कैसे वो? तो एफएसएस कंसोलिडेट है ना, फूड सेफ्टी एंड स्टैंडर्ड जो एक्ट है उसने कंसोलिडेट मजबूत करता है नियम को रिलेटिंग टू फूड एंड, यानी कि जो खाने को लेकर के जो कायदे कानून है उनको वो कंसोलिडेट करता है, मजबूत करता है, to establish the food safety, और करने के लिए क्या करता है वो स्टैब्लिश करता है food safety and standard authority of India, ठीक है ना, फूड सेफ्टी, हाँ, food safety and standard authority of India FSSAI का गठन करता है ये, ठीक है, for laying down science based standards. ये जो अथॉरिटी है ये क्या करेगी, साइंस बेस्ड स्टैंडर्ड, यानी कि साइंटिफिक स्टैंडर्ड्स के आधार पर सारे पैमाने तय करेगी, खाने के क्या होने चाहिए क्या नहीं होने चाहिए, ठीक है, for articles of food and to regulate the manufacture, ठीक है, और यही कंट्रोल करेगी, रेगुलेट करेगी मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस, मैन्युफैक्चर कैसे होना चाहिए, क्या क्या चीजें रहेंगी, कैसे स्टोर करना है, डिस्ट्रीब्यूट करना है, सेल करनी है या इंपोर्ट करना है, जिससे कि टू इंश्योर सुनिश्चित हो सके availability of safe and wholesome. Wholesome का मतलब होता है बेटा, बार बार नहीं बताऊंगा, पौष्टिक। क्या हो गया, पौष्टिक, है ना, हिंदी आप लोग लिखेंगे। <laughs> ओके, होलसम, सेफ का सेफ हो गया, सुरक्षित मतलब सेफ मतलब बीमारियां वगैरह नहीं होगा, पौष्टिक होना चाहिए, यानी खा तो रहे हैं हम लोग, जैसे कि सबको पता है जंक फूड हम खाते तो हैं लेकिन पौष्टिक नहीं होता है, ठीक है, फूड है सेफ है लेकिन पौष्टिक नहीं है। तो safe and wholesome food for human consumption and for matters connected therewith, या उससे रिलेटेड कोई भी मैटर है। तो अल्टीमेटली सीधा सीधा समरी क्या है, food safety and standard act आया, ठीक है, 2006 में, उसने किसका गठन कर दिया, क्या बनाई, FSSAI बना दिया, food safety, food safety and standard authority of India बना दी उसने। क्या काम करेगी वो, ये FSSAI का सिंपल सा काम क्या है, मैन्युफैक्चर, स्टोरेज, डिस्ट्रीब्यूशन और सेल, इन चारों पे कंट्रोल करेगा। खाने से संबंधित कोई भी मैन्युफैक्चरिंग है, स्टोरेज है, डिस्ट्रीब्यूशन है, सेल है, उसको लेकर क्या करेगा ये उसके ऊपर कंट्रोल करेगा। ठीक है, थोड़ा सा और बातें समझे हम लोग ताकि चीजें और क्लियर हो जाएं, बच्चे थोड़ा कंफ्यूज हो जाते हैं। तो देखो, जो हमारा फूड सेफ्टी और स्टैंडर्ड एक्ट था उसके अंदर टोटल, टोटल 12 चैप्टर हैं, 1 2 3 4 5 7 11 चैप्टर, 12 चैप्टर हैं। 12 चैप्टर के अंदर चैप्टर नंबर 2 है, वो बात करता है food safety and standard authority of India, जिसके अंदर सेक्शन 4 से लेकर 17 तक बातें बोली गई हैं। तो ये बात आपको समझनी है कि ये अलग से कुछ नहीं है, ये food safety and standard act के अंदर है। एफएसएस को ही कई बार हम लोग एफएसएस फसाई, ठीक है, FSSAI के रूप में जानते हैं कुछ लोग, ठीक है ना। बात समझ में आ गई। फिर, आ, ये कुछ बातें हैं जस्ट फॉर नॉलेज, ठीक है। इसी का जो सेकंड शेड्यूल है इसी एफएसएस एक्ट में, वहां साफ-साफ लिखा हुआ है, ठीक है, क्या लिखा हुआ है, रिपील। रिपील मतलब कुछ एक्ट जो पुराने थे उनको एक तरह से खत्म कर दिया गया, ठीक है। सेक्शन नंबर 97 जब देखोगे आप लोग मिसलेनियस के अंदर, तो ये कुछ पुराने एक्ट थे, ठीक है, जैसे कि prevention of food adulteration act, fruit product order, meat food product order, मतलब हर किसी के लिए अडल्ट्रेशन के लिए अलग है, मीट ऑर्डर का अलग है, वेजिटेबल ऑयल का अलग है, एडिबल ऑयल का अलग है, मिल्क के लिए अलग था। तो ये सब हटा करके सब इसके अंदर आ जाता है। बात समझ में आ रही है, क्लियर है बातें, ठीक है। तो ये जस्ट नॉलेज के लिए था कि क्या-क्या पुराने वाले थे जो कि हट गए, या फिर यूं कह ले हटा दिए गए इनको, या यूं कह ले कि मतलब ये इनको एक्ट को एज इट इज मर्ज तो नहीं किया गया इसके अंदर, लेकिन इसको सबको हटा करके कहीं ना कहीं ये एक एक्ट ले आया गया है। बात समझ में आ रही है, क्लियर है? चलिए आगे आते हैं, अब स्टार्ट करते हैं हम लोग। तो देखते हैं फूड। फूड की डेफिनेशन अगर हम बात करें तो देखो फूड के अंदर बहुत सारी चीजें कवर होती हैं, समझते हैं इसको, ठीक है। फूड मींस एनी सब्सटेंस, कोई भी सब्सटेंस वेदर प्रोसेस्ड, जिसको प्रोसेस किया गया है कंपनी के द्वारा ऑलरेडी, है ना, प्रोसेस होकर के आती है, ठीक है, पैकेट, आ, पैकेट में पैक होती है, हम लोग सीधा खा लेते हैं। पार्शियली प्रोसेस हो, आधा प्रोसेस हो, थोड़ा सा हम घर पे प्रोसेस कर लेंगे, या अनप्रोसेस हो, कोई कच्चा चीज है जो घर पे लाके हम पका के खा रहे हैं। Which is intended for human consumption, जिस जो कि इस पर्पस से बनाया गया है, उसकी ये इंटेंशन है कि वो इंसान के खाने के लिए है। Includes primary food to the extent defined in clause, ठीक है ना, इसके अंदर प्राइमरी फूड भी इंक्लूड है, प्राइमरी फूड भी इंक्लूड है, और किस हद तक इंक्लूड है जो कि क्लॉज के अंदर डिफाइंड है, ठीक है, जैसे कि ऊपर उन्होंने बताया था। और इसके अलावा genetically modified, genetically engineered food, food containing such ingredients, या तो जेनेटिकली मॉडिफाइड फूड हो या जेनेटिकली इंजीनियर्ड फूड हो, है ना, जीन्स के द्वारा मॉडिफाई कर दिया जाता है, या जेनेटिकली मॉडिफाइड कुछ कंटेंट पड़ा हो ऐसे खाने, बच्चों का खाना, package drinking water, alcoholic drink, drink, chewing gum and any substance. Chewing gum भी देखो इसके अंदर इंक्लूड है, ठीक है ना, ये बातें तो हमने ऊपर, ऊपर भी देखी थी।
आगे including water used into the food, यार और यहां तक कि जो पानी हम इस्तेमाल कर रहे हैं खाने में ड्यूरिंग इट्स मैन्युफैक्चर, प्रिपरेशन और ट्रीटमेंट, मतलब खाना बनाते समय हम जो जो चीजें इस्तेमाल कर रहे हैं, ये बातें हमने ऊपर देख ली थी। अब क्या चीजें इंक्लूड नहीं है, ठीक है, but does not include any animal feed, जो पशु को खाना खिलाया जाता है चारा, वो इसके अंदर इंक्लूड नहीं है। लाइव एनिमल्स, जिंदा जानवर को हम खाना नहीं बोल सकते हैं, ठीक है, लाइव एनिमल्स अनलेस, तब तक दे आर प्रिपेयर्ड और processed for placing on the market. तो जिंदा जानवर को हम लोग क्या करते हैं, जो मीट वगैरह खाते हैं उनको हम मार काट के प्रोसेस करके पैकेट के अंदर जो बेचते हैं वो चीज हो जाती है। तो जब तक जिंदा है तब तक तो नहीं, लेकिन हाँ मार्केट में बेचने के लिए प्रोसेस कर दिया गया है तो फिर वो खाने के अंदर काउंट किया जाएगा, ठीक है। प्लांट्स, ठीक है, जिंदा एनिमल, इवन जो जिंदा प्लांट, जिंदा प्लांट मतलब जैसे कि जो लगे हुए हम लाइव प्लांट्स कह सकते हैं, prior to harvesting, plants prior to harvesting, harvesting मतलब जो काटते हैं फसलें उससे पहले का जो पौधा है उसको हम फूड की कैटेगरी में नहीं डालते हैं। ड्रग्स एंड मेडिसिनल प्रोडक्ट, ये खाना नहीं है, ड्रग्स और दवाइयों को हम खाने में काउंट नहीं करते हैं, ठीक है, फूड नहीं है। कॉस्मेटिक भी फूड के अंदर नहीं आता है, नारकोटिक और साइकोट्रॉपिक सब्सटेंस भी फूड के अंदर नहीं आता है। बात समझ में आ गई? फिर कह रहा है provided that the central government may declare by notification in the official gazette any other article as food for the purpose of this act. हाँ, ऐसा हो सकता है कि कभी नोटिफिकेशन में कोई इसके अंदर अमेंडमेंट हो जाए, किसी चीज को ऐड कर दे फूड के अंदर, ठीक है। Okay, act having regard to the use, nature, substance और क्वालिटी, ठीक है, इसकी लाइन की वजह से जरूरत नहीं है, ठीक है। ये अलग बात है कि सेंट्रल गवर्नमेंट टाइम टाइम पे चीजें गैजेट में निकाल देती है, किसी चीज को फूड से हटा देती है, किसी चीज को फूड में ऐड करती है, वो डिपेंड करेगा बाद में, ठीक है, उसका भी प्रावधान रहेगा यहाँ पर। तो क्या चीजें फूड में है, क्या चीजें फूड में नहीं है, तो ये आपकी फूड की डेफिनेशन के अंदर कवर होती है। नेक्स्ट जो हमारा मेन चीज है डेट इज फूड सप्लीमेंट। यही है हमारा क्या, pharmacy law and ethics, क्योंकि हम लोग फार्मेसी है ना, फार्मेसी के बच्चे हैं हम लोग, तो फार्मास्यूटिकल चीजें पढ़ रहे हैं। हमें मीट, च्युइंगम इनसे मतलब नहीं है, अल्कोहलिक ड्रिंक इससे मतलब नहीं है, हमें किससे मतलब है, फूड सप्लीमेंट से। क्यों फूड सप्लीमेंट से मतलब है, देखो अभी अपने आप आपको डायग्राम देखते ही बातें समझ में आ जाएंगी। आगे समझ में रीड करूंगा मैं डायग्राम। देखो फूड सप्लीमेंट का मतलब क्या होता है, कई बार क्या होता है, आ, लोग फूड सप्लीमेंट कुछ कमजोरी वगैरह रहती है तो हम लोग क्या करते हैं उसको दूर करने के लिए कुछ एडिशनल चीजें लेते हैं खाने के अलावा। जैसे बच्चों के लिए डीएचए होता है, ओमेगा क्यूरक्यूमिन हो गया, ठीक है, विटामिन डी थ्री का हो गया, या फिर अपना क्या हो गया ओमेगा डी थ्री हो गया, प्रो ओमेगा, या हम लोग क्या ले ले रहे हैं प्रोबायोटिक ले ले रहे हैं। तो कुछ ऐसी चीजें खा रहे हैं जो दवाइयां तो नहीं है लेकिन सप्लीमेंट है, क्योंकि हमारा जो खाना है या फिर कुछ ऐसा कई बार होता है ना कि हमारे खाने से वो चीजें हमको पर्याप्त नहीं मिल पा रही हैं, शरीर में कमजोरी ज्यादा है, तो हाँ भाई क्षमता कितनी है, तीन रोटी खाने की, लेकिन कुछ कमजोरी की वजह से या कुछ चीजें ऐसी हैं कि हमको आ, कम से कम जब हम दिन में आ, एक टाइम पे कम से कम पाँच रोटियाँ खाएँ तो हमारा शरीर रिकवर करेगा। सपोज ऐसी कंडीशन है, लेकिन पेट हमारा तीन ही रोटी खा पाता है। अब ऐसी स्थिति में क्या करोगे? ज्यादा थोड़ा खा लोगे पेट से ज्यादा, तो क्या करोगे? सप्लीमेंट लोगे, दवाइयाँ नहीं लोगे, सप्लीमेंट। सप्लीमेंट मतलब ऐसी चीजें जो आपके डाइट में जो चीज कमी रह गई है उसको वो पूरा कर देगी। बात समझ में आ रही है? That is called food supplement. खाने की आ, खाना जो आप खाते हैं उसकी वजह से जो कुछ अधूरापन सा रह जाता है न्यूट्रिशंस में, उसको पूरा करता है फूड सप्लीमेंट। सीधी सी बात है। तो फूड सप्लीमेंट बिजनेस इन्वॉल्व, जो फूड सप्लीमेंट का बिजनेस है इसमें क्या क्या है? Involve production, distribution and sale. ठीक है, इसके अंदर प्रोडक्शन होता है, डिस्ट्रीब्यूशन होता है, सेल होता है ऑफ डाइटरी, डाइटरी, डाइट से रिलेटेड है ना, और न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट है ना। अल्टीमेट बात कहां आ गई? न्यूट्रिशंस को लेकर के आ गई है। फूड सप्लीमेंट्स आर प्रोडक्ट, ये वह प्रोडक्ट है डैट सप्लीमेंट द, सप्लीमेंट मतलब सपोर्ट कर रहे हैं, पूरक कर रहे हैं, उसको पूर्णता, पूर्ण, पूर्ण, संपूर्ण कर देते हैं। सप्लीमेंट द रेगुलर डाइट, जो हमारी रेगुलर डाइट है, जैसे मैंने बताया कि कुछ वजह है, मान लो कि हमको खानी चाहिए, किसी वजह से हम नहीं खाते हैं, हम लोग खाते हैं दो ही रोटी, लेकिन हमारी जो डाइट मतलब हमारा जो शरीर है उसको पाँच रोटी के हिसाब से खुराक मिलनी चाहिए, लेकिन हम खाई दो ही, दो ही रोटी खा पाते हैं। तो ऐसी अवस्था में एक कंडीशन बताई मैंने एग्जाम्पल के तौर पे, तो ये क्या करता है? सप्लीमेंट है, ठीक है, and are intended to provide additional nutrient. और इसका मकसद क्या है कि ये एडिशनल न्यूट्रिएंट्स जो कमी पड़ रही है उसको पूरा कर दे, विटामिन, मिनरल्स, हर्ब्स और अदर बेनिफिशियल सब्सटेंस। तो वो एडिशनल न्यूट्रिएंट्स, विटामिन हो सकता है, मिनरल्स हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। These supplements come in various forms such as tablets. ये सप्लीमेंट्स कई रूप में आते हैं, tablets, capsules, powder, liquid and bars. आगे कहानी समझ में? तो यही फूड सप्लीमेंट है। तो इसका बनाने का विधि वगैरह तो सब सेम ही रहती है, बनाने के तरीके सेम ही है। तो अब बातें आपको दिमाग में सेट रहेंगी कि हमको सारा कॉन्सेप्ट हमारा फूड सप्लीमेंट के इर्द गिर्द घूमेगा, <clears throat> ठीक है ना। इसमें कुछ और बातें मत लिख के चले आना, है ना, कि आटे के बारे में लिख रहे हो, घी के बारे में लिख रहे हो, ये सब चीजें मत लिख देना, ठीक है। या पैकेट फूड के बारे में लिख रहे हो, वो सब चीजें नहीं चलेगी। यहाँ सारी बातें किसके बारे में होंगी? फूड सप्लीमेंट को लेकर के होंगी। ये आपको बातें समझनी है। क्लियर है बातें? नेक्स्ट, अब बात कर लेते हैं FSSAI के बारे में, क्योंकि इसके बारे में थोड़ा सा ब्रीफ ओवरव्यू और कुछ पॉइंट्स हैं मैन्युफैक्चर, सेल, डिस्ट्रीब्यूशन वगैरह उसके बारे में पढ़ना है। तो FSAI को थोड़ा समझ लें हम लोग, क्या है ये। तो इसका फुल फॉर्म क्या है ये तो हम देख ही चुके हैं, food safety and standard authority of India, ठीक है। FSSAI को अब से मैं जल्दी जल्दी में फसाई बोल दिया करूंगा, ठीक है। <laughs> Okay, the FSSAI has been established under the food safety and standard act 2006। तो FSS food safety and standard act 2006 के अंडर FSSAI फसाई का निर्माण हुआ। फसाई वाज एस्टैब्लिश्ड इन 2008, 2008 में बन तो गया, but started to work effectively in 2011। काम करना इसने 2011 में स्टार्ट किया। FSSAI department is control directly by the, FSSAI को कौन कंट्रोल करता है, यानी कि food safety and standard act ने जो डिपार्टमेंट बनाया फसाई, उसको कंट्रोल करता है ministry of health and family welfare, ठीक है ना, ministry of health and family welfare. Headquarter जो है इसका वो न्यू दिल्ली में लोकेटेड है। वन मार्क्स क्वेश्चन पूछ सकते हैं। It is responsible for food distribution, manufacture and is mandatory for every operator irrespective of their scale of business. तो कह रहा है ये फूड डिस्ट्रीब्यूशन और मैन्युफैक्चरिंग के ऊपर लागू होता है, उसको कंट्रोल करता है, और ये हर उस डिस्ट्रीब्यूटर पे लागू होता है, हर उस ऑपरेटर पे सॉरी लागू होता है, चाहे वो छोटा, चाहे वो छोटी फैक्ट्री हो या बड़ी फैक्ट्री हो, हर किसी को यहां से क्या लेना होता है, लाइसेंस लेना होता है, उसके ऊपर ये फसाई लागू होता है। FSSAI is responsible for protecting and promoting public, ये रिस्पॉन्सिबल है पब्लिक को प्रोटेक्ट करने के लिए, प्रमोट करती है क्या, public health through the regulation and supervision of food safety, through the regulation and supervision of food safety. बात समझ में आ रही है, क्लियर है, यानी कि फूड सेफ्टी वगैरह रेगुलेट करती है। तो स्टार्टिंग कुछ बातें जो आपके यहाँ से वन मार्क्स क्वेश्चन इसका फुल फॉर्म आ सकता है, किसके अंडर स्टैब्लिश होता है, किस ईयर में स्टैब्लिश हुआ ये, कब इसने काम करना शुरू किया, ये सब छोटी मोटी बातें हैं जो आपका एमसीक्यू के अंदर क्रिएट हो सकता है। बात समझ में आ गई ना। इसका मिशन क्या है, set globally benchmark standards of food. ये चाहती है कि जो ग्लोबली पूरे विश्व में जो फूड के स्टैंडर्ड्स हैं वो सेट हो हमारे इंडिया में, एंड इनकरेज और प्रोत्साहन देती है, एंड इंश्योर सुनिश्चित करती है food business to follow this standards, और ये सुनिश्चित करती है कि हमारे इंडिया में जो फूड के बिजनेस हैं वो इस, आ, स्टैंडर्ड को फॉलो करें, and adopt good manufacturing and hygienic practice, जो फूड को बनाने की विधि है और जो हाइजीनिक तरीके अपनाने चाहिए वो उनको फॉलो करते हुए सारा का सारा फूड का मैन्युफैक्चरिंग हो, ठीक है। And finally enable citizen to eat safe and eat right, ताकि देश के हर व्यक्ति को सेफ खाना और सही खाना मिल सके। बात समझ में आ रहा है। विजन क्या है, to build a new India by enabling citizens to have safe and nutritious food. एक नए इंडिया का निर्माण करना जहां पर हर किसी को सेफ और न्यूट्रिशियस फूड मिल सके, so as to prevent disease and lead healthy and happy lives. ठीक है, ताकि जो अब पता चला हम लोग सप्लीमेंट ले तो रहे हैं लेकिन वो सही नहीं है अगर, ठीक है, अगर ये फसाई वगैरह ना हो तो, तो हर कोई अपने मनमानी कोई कुछ ही बना के बेचेगा, फिर तो दिक्कत हो जाएगी, है ना।
नाउ फसाई का एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें कि कौन-कौन लोग होते हैं उसके अंदर जो कंट्रोल करते हैं अथॉरिटी के अंदर, तो FSSAI was established by former union minister doctor, uh, Anbumani Ramadoss, ठीक है ना, उनके द्वारा, उनके अंडर में इसका गठन हुआ था, ठीक है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ऑन 5 अगस्त 2011, यानी कि 2011 में जब चालू हुआ, संचालित हुआ, उस समय की बात बताई जा रही है। Ministry of health and family welfare government of India is the administrative ministry. इसकी मिनिस्ट्री किस मिनिस्ट्री के अंदर आता है, तो मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ है ना, लिखते हैं ना ministry of health and family, यहाँ पे M O, ministry of health and family welfare, ठीक है, okay. The FSSAI consist of chairperson and 22 members, 22 लोग होते हैं इसके अंदर, एक चेयरपर्सन होता है इसके अंदर। As per section 5 of F S S act, यानी कि सेक्शन 5 ऑफ एक्ट यानी कि food safety and standard act का जो सेक्शन 5 है वो क्या बोलता है, the food authority shall consist of a chairperson, एक उनका चेयरपर्सन होगा यानी कि एक हेड होगा उनका, एंड द फॉलोइंग 22 मेंबर्स, और उसके नीचे 22 लोग होंगे, out of which 1/3 shall be women, जिसमें से एक तिहाई वुमेन्स होंगी, ठीक है। नेमली अब कौन कौन होगा, तो कह रहा है 7 members not to below the rank of joint secretary, 7 लोग जिनकी रैंक जॉइंट सेक्रेटरी से नीचे ना हो, और ये सब, आ, रिटायर्ड लोग होते हैं, ठीक है ना, to the government of India, to be appointed by the central government, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के होते हैं, जॉइंट सेक्रेटरी रैंक के होने चाहिए या उससे ऊपर के हों, ठीक है, जो कि अपॉइंटेड किए जाते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में to respectively represent the ministries and department of central government dealing with. अच्छा, ये जो जॉइंट सेक्रेटरी होते हैं किस किस डिपार्टमेंट के होते हैं, agriculture, commerce, consumer affairs, food processing, health, legislative affair, small scale industries, ठीक है, who shall be members of ex officio, ठीक है ना, एक्स ऑफिशियो के मेंबर होते हैं, यानी कि एक तरह से रिटायर्ड मेंबर होते हैं ये। तो इस, इस अलग अलग डिपार्टमेंट से 1 2 3 4 5 6 7, 7 डिपार्टमेंट से एक एक आदमी को चुना जाता है। बात समझ में आई। उसके बाद फिर 2 representative from food industries of which one shall be from small scale industry. दो लोग होते हैं फूड इंडस्ट्री से, एक छोटी स्केल की इंडस्ट्री से लिया। छोटी स्केल इंडस्ट्री मतलब इंडस्ट्री का साइज है, जैसे कि अब हम बात करें आ, लोकल की कुछ फैक्ट्रीज होती हैं जो दो दो तीन तीन कमरों में बन के तैयार हो जाती है। एक फैक्ट्री होती है बहुत बड़े एरिया में होती है जो ब्रांडेड चीज़ है, जैसे कि हम बात करें कि मैं किसी का प्रमोट नहीं करना चाहूँगा, जैसे कि अपना आजकल जैसे कुरकुरा है, कुरकुरे है, लेस है, बिंगो वगैरह है, ये बहुत बड़े लेवल पर बनते हैं, ठीक है ना, ये लार्ज स्केल इंडस्ट्रीज हो गई। और फिर एक लोकल में ब्रांड्स होते हैं जो लोकल एरिया में चलते हैं, वो स्मॉल स्केल इंडस्ट्री के अंदर आ जाता है। 2 representative from consumer organisation, consumer organisation जो कंज्यूमर की हेल्प करते हैं वहां से 2 लोग होंगे। 3 eminent food technologist, food technologist 3 होंगे या साइंटिस्ट कर लो। 5 members to be appointed by rotation every 3 year.
जब पांच मेंबर ऐसे होंगे जो हर तीन साल में रोटेट कर दिए जाएंगे। Two person to represent farmers organisation, किसानों के ऑर्गेनाइजेशन से दो लोग होंगे। One person to represent retailers organisation, और जो रिटेल ऑर्गेनाइजेशन है हमारी, यानी कि रिटेल की जो शॉप्स वगैरह होती है उन, उनकी जो ऑर्गेनाइजेशन है वहां से एक मेंबर को चुन करके इस तरीके से पूरी बाईस लोगों की टीम तैयार की जाती है। क्लियर है? करंट मेंबर की बात करें, आज, आज की हम बात करें दिसंबर दो हज़ार तेईस, ये मैंने वर्ड इसलिए लिख दिया, जो बच्चे अभी देख रहे हैं अच्छी बात है, कल को यही लेक्चर जब चौबीस पच्चीस अगर बच्चे देखते हैं तो बेटा आप लोग अपने करंट टाइम का यहां डाल करके ना फसाई के चेयरपर्सन कौन है वो देख लेना, ठीक है। अभी तो ये है तो मैंने लिख दिया, आज की डेट में बना रहा हूं तो ये लिख दिया मैंने, ठीक है ना। तो आप लोग अगर भविष्य में जब देख रहे होंगे इसको, जब किसी भी किसी भी साल में इस लेक्चर को देख रहे हो तो उस साल का आप फटाक से फसाई चेयरपर्सन डाल करके गूगल पे सर्च कर लेना, अगर आप <laughs> कभी फ्यूचर में अगर ये लेक्चर देख रहे हो तो, ठीक है। बात समझ में आ गई। श्री सुधा, सुधांश पंत आईएएस हैं, चेयरपर्सन है एफएसएसआई के, और श्री जे कमाला वर्धना राव आईएएस हैं, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं, मेंबर सेक्रेटरी फसाई की हैं ये, ठीक है। पिक्टोरियल प्रेजेंटेशन करें अगर हम लोग बाईस मेंबर का, तो देखो किस तरह से होता है। देखो यहां पर क्या है, फूड स्टैंडर्ड्स को जो सेट करती हैं एक कमेटी उसकी होती है, और कॉम्प्लायंस एंड इंस्पेक्शंस जो चेक करती हैं कॉम्प्लायंस वगैरह को कि हाँ सब लोग सब कुछ सही से, यानी कि जैसे कह लो इंस्पेक्टर्स, उनका एक अलग रहता है, ठीक है। तो फूड के अंदर कितने लोग आ गए, जो साइंटिफिक कमेटी है उसके अंदर छह और सत्रह साइंटिफिक पैनल होते हैं, यानी कि साइंटिफिक कमेटी होती है। साइंटिफिक कमेटी का काम क्या होता है, फूड स्टैंडर्ड्स के बारे में चीजों को सेट करना, और कॉम्प्लायंस एंड इंस्पेक्शन की बात होगी तो ये क्या करेगी, जांच पड़ताल करती है जा करके। तो फिर एक होती है इसी के अंदर एक होती है सेंट्रल एडवाइजरी, एक स्टेट लेवल पे होती है, ठीक है, और फिर डिस्ट्रिक्ट लेवल पे ये इसको रिपोर्ट करती है, इसको रिपोर्ट करती है। डिस्ट्रिक्ट लेवल पे है ना, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जो कॉम्प्लायंस और इंस्पेक्शन वाले होंगे वो जाते हैं, सैंपल लेते हैं, चेक करते हैं कि सब कुछ सही है, मैन्युफैक्चरिंग सही हो रही है कि नहीं हो रही है वगैरह वगैरह। तो ये कमेटी होगी स्टैंडर्ड्स को सेट करने वाली, और ये हो गई जांचने वाली कि सब लोग सही से कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, ठीक है। इस तरह से हम इसको सेट कर सकते हैं, इतना जरूरी नहीं है ये, जस्ट फॉर नॉलेज के लिए। लोकेशन की बात करें तो फसाई पांच रीजन्स में लोकेटेड है। कहां कहां पे आ गया, northern region with head office at New Delhi, ऊपर भी लिखा था हमने। ईस्टर्न रीजन में कोलकाता है, नॉर्थ ईस्ट रीजन की बात करें गुवाहाटी है, वेस्टर्न रीजन में मुंबई है, और साउथ रीजन में कोचिन एंड चेन्नई है। Not so important but yes पता होना चाहिए कि फसाई की कहां कहां पर है, ये तो आपको पता होना चाहिए इसका हेड ऑफिस कहां पर है, ठीक है। बात क्लियर है, चलें आगे।
तो सिंपल सिंपल है, बहुत टफ नहीं है। फंक्शंस ऑफ फसाई, फसाई के फंक्शंस क्या है? It shall be the duty of food authority to regulate. क्या ड्यूटी है इसकी? To regulate and monitor the manufacture. Regulate करेगी, कंट्रोल करेगी और मॉनिटर करेगी, नजर रखेगी मैन्युफैक्चरिंग पर, प्रोसेसिंग पे, डिस्ट्रीब्यूशन पे, सेल पे, import of food to ensure safe and wholesome food, जिससे कि है ना हर एक चीज में नजर रखेगी, कैसे बन रहा है, कौन कैसे प्रोसेस किया जा रहा है, कैसे डिस्ट्रीब्यूट किया जा रहा है, कैसे सेल किया जा रहा है, कौन सा फूड इंपोर्ट किया जा रहा है, जिससे कि सेफ और होलसम फूड मिल सके। ठीक है, फार्मिंग, फार्मिंग सॉरी फ्रेमिंग, फ्रेमिंग मतलब नए नए रूल्स नियम बनाना, framing of regulations to lay down food safety standards. ठीक है, रेगुलेशंस को फ्रेम करना जिससे कि फूड सेफ्टी स्टैंडर्ड्स मेंटेन रहे। Laying down guidelines for accreditation of laboratories for testing, guideline बनाएगी जिससे कि जो लेबोरेटरीज वगैरह टेस्ट करती है वो उनके लिए क्या मानक होने चाहिए, क्या मान्यताएं होनी चाहिए। Providing scientific advice and technical support to central government, central government को साइंटिफिक एडवाइस और टेक्निकल सपोर्ट दे सके कि हाँ फूड को लेकर के क्या क्या टेक्निकल और साइंटिफिक चीजें होनी चाहिए। Contributing to the development of international technical standards in food, ठीक है, कंट्रीब्यूट करेगी जिससे कि जो इंटरनेशनल लेवल है फूड स्टैंडर्ड का वो हमारी कंट्री में भी उसी प्रकार से वही टेक्निकल स्टैंडर्ड लागू हो। Collecting and collating data regarding food consumption, contamination, emerging risk etcetera, data को कलेक्ट करेगी और कोलेट करेगी, कोलेट मतलब जांचेगी रिगार्डिंग फूड कंजप्शन कि फूड कितना खाया जा रहा है, कौन सा फूड खाया जा रहा है, किसी प्रकार का कंटेमिनेशन तो नहीं हो रहा है फूड के अंदर, दूषित तो नहीं हो रहा है, किसी प्रकार का रिस्क तो नहीं है किसी प्रकार के खाने को लेकर के जो मार्केट में अवेलेबल है, ये सब चीजें देखती रहती है। डिसेमिनेटिंग मतलब फैलाना, इंफॉर्मेशन को फैलाएगी, किस प्रकार का इंफॉर्मेशन, वही अवेयरनेस है ना, और प्रमोट करेगी awareness about food safety and nutrition in India. India के अंदर फूड सेफ्टी और न्यूट्रिशन को लेकर के जो भी अवेयरनेस है, जो भी एक तरह से कह लो कि जागरूकता है, उसको फैलाने का काम भी इसका ही है। जो भी फूड को लेकर के जो भी आप ऐड देखेंगे वो फसाई के अंडर होते हैं। क्लियर है बातें? ये तो हो गया फसाई के बारे में। नेक्स्ट हेडिंग अपनी आती है टॉपिक के अंदर, मैन्युफैक्चर ऑफ फूड सप्लीमेंट। ठीक है, तो फसाई फूड सप्लीमेंट की मैन्युफैक्चरिंग को लेकर के क्या-क्या बातें बोलती है, आओ देखते हैं। तो फसाई कह रही है under the FSSAI act all food business operator, जो भी फूड बिजनेस ऑपरेटर हैं, जो मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, आ, सेल कर रहे हैं, ठीक है, मस्ट बी रजिस्टर्ड और लाइसेंस्ड विद फसाई, उनको रजिस्टर्ड होना है, लाइसेंस लेना है फसाई से, and comply with the food safety and standards, ठीक है, और उनको फूड सेफ्टी एंड स्टैंडर्ड्स जो कि बना ले डाउन है अथॉरिटी के द्वारा, यानी कि बनाए गए हैं, उसके अकॉर्डिंग कंप्लाई, कंप्लाई मतलब उसी के नियमानुसार होना चाहिए। फसाई हैज स्पेसिफाइड प्रोसीजर्स, फसाई ने कुछ प्रोसीजर्स को स्पेसिफाइड किया है, बताया है कि कैसे क्या होना है। प्रैक्टिसेस टू बी फॉलोड, किस प्रकार से प्रोसीजर और प्रैक्टिस होंगी, फॉलो किए जाएँगे, उसने स्पेसिफाई कर रखे हैं by food business to prevent the occurrence of food borne illness. यानी कि कह रहा है फसाई ने स्पेसिफाई कर रखे हैं प्रोसीजर्स और प्रैक्टिसेस कि किस प्रकार फूड बिजनेस ऑपरेटर अपना काम करेंगे जिससे कि फूड बॉर्न इलनेस ना फैले by actively controlling hazards throughout the food supply chains. ठीक है, फूड सप्लाई चेन को पूरा बनने से लेकर के एंड सेल तक पूरा जो है कंट्रोल करती है कौन? फसाई, जिससे कि फूड बॉर्न इलनेस बीमारियाँ ना फैलें जो कि फूड से संबंधित हैं। Every food business operator is required, हर एक फूड बिजनेस ऑपरेटर को जरूरत है have a documented FSMS plan. क्या है ये एफएसएमएस प्लान, देखते हैं अभी, ठीक है ना। ओके, तो ये वर्ड पहले आ गया, देख लेते हैं यहाँ पर क्या है एफएसएमएस है, फूड सेफ्टी मैनेजमेंट सिस्टम। क्या है ये? Food safety management system. तो फूड सेफ्टी मैनेजमेंट सिस्टम का लेकर के एक प्रॉपर प्लान होना चाहिए, डॉक्यूमेंट होना चाहिए, and to comply with schedule 4 of the FSS, और जो शेड्यूल 4 है एफएसएस का उसके अकॉर्डिंग कंप्लाई होना चाहिए, उसके उसी के अकॉर्डिंग होना चाहिए, ठीक है। यानी कि licensing and registration of food business regulation 2011। Schedule 4 introduces the concept of FSMS. जो शेड्यूल 4 है वो फूड सेफ्टी मैनेजमेंट सिस्टम का जो कॉन्सेप्ट है उसको लेकर आई, ठीक है। तो जो शेड्यूल 4 के अंदर एफएसएमएस की बातें बोली गई हैं उसी एफएसएमएस के अकॉर्डिंग अपना डॉक्यूमेंटेशन करना है, ठीक है। Okay, and good hygienic practice GHP by food business, यानी कि जितना भी फूड बिजनेस है उसको शेड्यूल 4 ऑफ एफएसएस के अकॉर्डिंग अपना सारा काम करना है। बात समझ में आ रही है? क्लियर है बातें? ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, FSSAI has issued a guidance, उसने गाइडेंस डॉक्यूमेंट भी इशू किया है on food safety management system to implement GMP, जिससे कि गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिस लागू हो सके। यानी कि जितना भी फूड बिजनेस ऑपरेटर है वो food system, uh, food safety management system के तहत जीएमपी फॉलो करेगी, गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिस फॉलो करेगी, यानी कि मैन्युफैक्चरिंग है उसको अच्छे तरीके से, साफ सफाई और हाइजेनिक तरीके से मैन्युफैक्चरिंग होनी चाहिए। ये चीज एफएसएमएस के अंदर आती है, जीएमपी, ठीक है ना। ये और, अ, एफएसएमएस आता है शेड्यूल 4 एफएसएस के अंदर, ठीक है। तो इस प्रकार हमारी जो मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस है वो अच्छी होनी चाहिए और गुड हाइजेनिक प्रैक्टिस, यानी कि हाइजेनिक होनी चाहिए और गुड होनी चाहिए, अच्छी होनी चाहिए। तो अल्टीमेटली जो मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस है वो किसको फॉलो करेगी? जीएमपी को फॉलो करेगी, ठीक है। Good manufacturing practice refer the practice which manufacturers Process, uh, processors and packagers should take as proactive steps, यानी कि कह रहा है जीएमपी गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिस का मतलब है जो मैन्युफैक्चरर्स हैं, जो प्रोडक्ट को बना रहे हैं, जो प्रोसेसर्स हैं, जो प्रोसेस करवा रहे हैं, जो पैकेजर्स हैं, जो प्रोडक्ट की पैकिंग करते हैं, शुड टेक प्रोएक्टिव स्टेप। वो लोग प्रोएक्टिव मतलब पहले से ही, हम लोग जैसे कि, अ, जब खाना पीना बनाते हैं तो हम लोग घर में क्या रखते हैं, ध्यान रखते हैं ना कि किचन में ही खाना बने, किचन को साफ रखें, है ना, किसी प्रकार की गंदगी ना हो, ये सब हम लोग क्या प्रोएक्टिव स्टेप, इसको कहते हैं प्रोएक्टिव। हम पहले से ही साफ सफाई रखते हैं जिससे कि बनाते वक्त कहीं भी उसमें किसी प्रकार का कंटेमिनेशन दूषित ना हो सके वो। तो वही है प्रोएक्टिव स्टेप, पहले से ही आप स्टेप लेके रखेंगे, ठीक है, टू इंश्योर दैट, जिससे कि सुनिश्चित हो सके their products are safe, pure and effective. उनके जो प्रोडक्ट हैं वो सेफ हैं, प्योर हैं एंड इफेक्टिव हैं। क्लियर है बातें? ठीक है, अब बात करते हैं इसी के अंदर मैन्युफैक्चर ऑफ फूड सप्लीमेंट के अंदर यहां तक बातें हुई। अब जीएमपी बोलता क्या है उसको भी देख लेते हैं। जीएमपी बोलता है the location of food establishment should be away from pollution. देखा, जहां पॉल्यूशन है वहां पे नहीं होना चाहिए इसका मैन्युफैक्चरिंग, वरना तो दिक्कत हो जाएगी। ठीक है, the location of food establishment should be away from pollution and other such industrial area. और इसी प्रकार की जो इंडस्ट्रियल एरिया है जहां पे बहुत ज्यादा, अ, जिन इंडस्ट्रीज की वजह से बहुत ज्यादा, अ, पॉल्यूशन होता है, ठीक है, जिन इंडस्ट्रीज की वजह से बहुत ज्यादा पॉल्यूशन होता है उन एरिया से दूर रहना चाहिए। Where there are chance for fumes, excessive soot etcetera to avoid cross contamination. जहां पे बहुत ज्यादा संभावना होती है कि जो फ्यूम्स निकलती है ना, जहरीली टाइप की, गंदी टाइप की, या, अ, सूट होता है, या काला काला कार्बन जैसा धुएं जैसा निकलता है, ऐसी फैक्ट्रियां जहां लगी हुई हैं उससे आपका जो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है वो दूर होनी चाहिए, अलग होनी चाहिए। There should be compartmentalisation for raw material storage. ठीक है, कह रहा है कि कंपार्टमेंटलाइजेशन यानी कि अलग-अलग स्थान होने चाहिए रॉ मटेरियल कच्चे सामान के लिए। प्री प्रोसेसिंग सेक्शन, एक प्री प्रोसेसिंग सेक्शन अलग होना चाहिए जो कच्चा, जो कच्चा माल होता है ना उसको प्रोसेस करता है। Then primary and secondary processing section ये अलग होना चाहिए। The final product should be stored away raw material. जो फाइनल प्रोडक्ट है वो हमारा कच्चा माल जो है रॉ मटेरियल है उससे अलग होना चाहिए। तो ये बेसिक बेसिक बातें हैं, अगर आप बात समझ रहे होंगे तो घर में इस बात को सिर्फ किससे कंपेयर कर लो, घर में कभी खाना बना रहे हो जब, ठीक है ना, उससे कंपेयर कर लो। खाना बनाने को अल्टीमेटली पैकिंग कहाँ ले जाओगे, टिफिन के अंदर जब आप पैक करते हो, फॉइल के अंदर लपेट करके टिफिन बंद करके बाकायदा पैक करते हो, है ना, उससे कंपेयर करोगे तो सारे स्टेप याद हो जाएंगे। बात समझ में आ रही है, इजी है। Floors and ceiling should be clean, सबको पता है, छत साफ होनी चाहिए, रूफ जमीन भी छत होनी चाहिए, ठीक है ना।
Floors and ceiling should be clean, painting of wall should be waterproof. जो दीवार पर कोई पेंटिंग वेंटिंग लगी वो वाटरप्रूफ होनी चाहिए, यानी कि नम वम लग जाए तो पपड़ी वपड़ी छूटने लगे। इजी टू क्लीन होना चाहिए। And also flaking of plaster should be avoided. जो प्लास्टर वगैरह जो छूटता है ना वो नहीं होना चाहिए। Rodent and insect control measures need to be taken. अब ऐसा नहीं होना चाहिए क्या कि रोडेंट्स यानी कि जो चूहे वगैरह हैं और जो इंसेक्ट वगैरह है वहां पे घूम फिर रहे हैं, ये चीज नहीं होना चाहिए। उनका कंट्रोल मेजर यानी कि उनकी रोकथाम के सारे उपाय है ना वो मौजूद होने चाहिए। क्लियर है, यहां तक बातें समझ में आई? नेक्स्ट पॉइंट है हमारे पास प्रॉपर वेस्ट डिस्पोजल, यानी कि जो भी वहां पे वेस्ट क्रिएट हो रहा है वो प्रॉपर डिस्पोज, डिस्पोज करने का मतलब ये नहीं है कि आप जहां बना रहे हैं वहीं पे सारा का सारा कूड़ा करकट या गंदगी इकट्ठी कर लें। उसको डिस्पोज करने का पूरा प्रॉपर डस्टबिन होना चाहिए, अगर गंदा पानी है तो उसका निकलने की जगह होनी चाहिए, ठीक है ना, उसके लिए सारे के सारे उपाय होने चाहिए वहां पर। Segregation of biodegradable and non degradable waste should be done. जो भी वेस्ट निकल रहा है उसमें जो बायोडिग्रेडेबल है यानी कि जो कुदरती तौर पर नष्ट हो जाएगा उसको अलग कर लेना है, जो कुदरती तौर पर नष्ट नहीं हो सकता है उसको अलग कर लेना है, ठीक है। The drainage flow should be opposite to the manufacturing line. जो ड्रेनेज फ्लो यानी कि जो गंदी नाली जो पानी निकल रहा है गंदा, उसका जो फ्लो है वो मैन्युफैक्चरिंग लाइन यानी कि जो मान लो यहां से कोई चीज मैन्युफैक्चर होकर आगे जा रही है, इस तरफ जा रही है, या मैं ऐसे खड़ा हो जाता हूं, ऐसे मैन्युफैक्चर होती हुई कोई चीज बन रही है और वो इधर आगे बढ़ती जा रही है, तो गंदा पानी इसका उल्टा बहना चाहिए, इस तरफ जाना चाहिए, ये नहीं कि उसी के नीचे नीचे वहां निकाल रहे हो तुम, ठीक है। The window and ventilation should be screened. जो विंडो है वेंटिलेशन है उसको प्रॉपर जाली लगी होनी चाहिए, बाहर से कोई कीड़ा मकोड़ा अंदर ना आए। नो वेसल्स, कंटेनर और other equipment the use of which is likely to cause metallic contamination injurious, यानी कि किसी प्रकार का बर्तन या कंटेनर या इक्विपमेंट हम इस्तेमाल नहीं करेंगे जिसकी वजह से मेटेलिक कंटेमिनेशन, यानी कि हम कोई मान लो कनस्तर वगैरह इस्तेमाल कर रहे हैं, कंटेनर इस्तेमाल कर रहे हैं, उसके अंदर प्रोडक्ट रख रहे हैं और उसमें से कोई मेटेलिक रिएक्शन होकर के रिसाव हो जाए, तो वो ऐसा कोई भी कंटेनर हम इस्तेमाल नहीं करेंगे, ठीक है, जो कि इंजूरियस होगा हेल्थ के लिए, ठीक है। प्रोसेस के दौरान हम इस प्रकार का कोई भी कंटेनर इस्तेमाल नहीं करेंगे। All food handlers working in the premises, जितना भी जो भी फूड हैंडलर्स हैं, फूड हैंडलर्स कौन होते हैं? फूड हैंडलर मतलब एक तरह से हम कह सकते हैं <coughs> वहां पे जो भी लोग वर्किंग हैं, ठीक है, in the premises should be should meet the following personal hygiene requirement. वो कुछ ना कुछ अपने क्या है पर्सनल, पर्सनल हाइजीन रिक्वायरमेंट मतलब उन सबको कुछ चीजें फॉलो करनी है हाइजीनिक वाली। कौन सी है वो, आओ देखते हैं। मस्ट शावर और bath before coming to work, जब भी काम पे आएंगे वो नहा धो करके आएंगे, ठीक है। Be sure to wash hair, अपने बालों को अच्छे से धुल के आएंगे क्योंकि बालों में सबसे ज्यादा गंदगी फंसती है, है ना, ट्रेवल करते वक्त, ठीक है।
Should be clean shave, दाढ़ी नहीं होनी चाहिए, और in case of beard and moustache must wear the appropriate net. और अगर दाढ़ी और मूछें हैं तो एक नेट वाला कपड़ा आता है, जैसे बालों पे डॉक्टर लोग पहनते हैं ना इस टाइप से, या कुछ लोग पहनते देखा होगा, इसी प्रकार का दाढ़ी मूछ को छुपाने के लिए कपड़ा सा आता है, बाँध लें, जिससे कि बाल आपका टूट करके प्रोडक्ट में ना जाए। Should not wear any type of heavy scented after shave, कोई बहुत ही हैवी सेंट परफ्यूम वगैरह, क्योंकि जो फ्यूम्स होती हैं, खुशबू के जो केमिकल्स होते हैं वो कई बार कंटेमिनेशन कर सकते हैं। क्लोंजेस और परफ्यूम्स आपको इस्तेमाल नहीं करने हैं। नो फॉल्स फिंगर नेल्स और नेल पॉलिश, अगर आप फीमेल्स हैं तो फॉल्स नेल्स या नेल पॉलिश लगा के नहीं आएँगी। नो तबाको, पान, गुटखा एंड स्पिटिंग, थूकना, स्पिट मतलब थूकना इन द ऑपरेशन एरिया, जिस एरिया में ऑपरेशन चल रहा है यानी कि काम चल रहा है वहाँ पर किसी प्रकार का आप तबाकू, पान, गुटखा वगैरह खाएँगे नहीं। Must always wear hair net, बालों में हमेशा हेयर नेट पहनेंगे, इससे कि बाल टूटता है तो उसी में रह जाएगा। एंड बियर्ड नेट यानी दाढ़ी वाला net while working in food handling area. Jewellery, personal item, loose object, कोई ढीले ढाले कपड़े हैं या कोई लूज कड़ा टाइप का है, should not be allowed. Jewellery वगैरह ये सब चीजें आपको नहीं पहननी है मैन्युफैक्चरिंग के टाइम पे। यही हमारी क्या है, गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिस है, यानी कि मैन्युफैक्चरिंग करते वक्त आपको ये सब चीजें ध्यान रखनी है। क्लियर है कोई बातें? मैन्युफैक्चर हो गया, अब क्या करेंगे, स्टोरेज। स्टोरेज दो जगह होता है, एक होता है फैक्ट्री में बन गया और उनके वेयर हाउस में रखा हुआ है, गोदाम में, और दूसरा आपका रिटेल में रखा हुआ है, ठीक है ना। ओके, तो हम पहले अगर हम बात करें तो कह रहा है storage condition should maintain the fitness, nutritional value and appearance and taste of food. अगर आपका स्टोरेज सही है, स्टोरेज सही का मतलब क्या है, मान लो कोई फूड प्रोडक्ट है और उसको आप ऐसी हवा में खुले में रख दें तो धूप, बारिश, है ना, ये सब चीजें क्या कर सकती हैं, खराब कर सकती हैं। कहीं पे फंगस ग्रो कर रही है, ऐसा एरिया हो सकता है, तो इन सब चीजों से आपको उसको बचाना है। तो कह रहा है storage practice, good warehousing practice. अगर हम वेयर हाउस की बात करें तो फूड सप्लीमेंट को किस तरह से आपको आ, स्टोर करना है, कह रहा है प्रोडक्ट और the material shall be stored in a manner whereby contamination by other warehouse products shall not occur occur. आपको प्रोडक्ट को इस तरह से स्टोर करना है कि अगर दूसरे प्रोडक्ट रखे हुए हैं गोदाम में, उनका और इनका आपस में किसी प्रकार का कंटेमिनेशन ना हो, ठीक है। Stacking norm shall be strictly adhered. Stack मतलब होता है किस तरह से आप एक के ऊपर एक स्टैक करके एक दूसरे को रखेंगे, ठीक है ना, वो आपको स्ट्रिक्टली फॉलो करने हैं, जिस तरह से बताया गया, जिस प्रोडक्ट के लिए जिस तरह से बताया गया है उसका इफेक्ट पड़ता है। Samples and consumer offer pack shall be stacked separately. अब जो एक तो मेन गोदाम है जहाँ से डिमांड आती है, सीधी सप्लाई हो जाती है, तो कह रहा है सैंपल और जो कंज्यूमर ऑफर पैक होते हैं अब उनको आप वहीं नहीं रखेंगे, उससे क्या होगा, बार बार आदमी आएगा जाएगा, तो उसके लिए एक अलग कमरा रख लेंगे, एक पैकेट निकाल के उनका एक अलग कमरा रख लेंगे जहाँ पे सैंपल वगैरह दिखाने के लिए आपके काम में आता है। एन एडिक्वेट आइडेंटिफिकेशन सिस्टम, एक आइडेंटिफिकेशन सिस्टम होना चाहिए, shall be place in shall be in place so that FIFO should be followed. अब आपका गत्ते गत्ते में आपने बंद करके रख लिया है, तो कुछ आइडेंटिफिकेशन तरीका होना चाहिए कि हाँ ये प्रोडक्ट पहले बना है, इसको पहले निकालना है, है ना, एक्सपायरी डेट का चक्कर रहता है। तो FIFO method, first in first out पढ़ा हुआ है हम लोगों ने। It should tally with FIFO register, और फीफो रजिस्टर से हम उसको टैली कर लेंगे। Loose stock shall be stored in separate area. अगर स्टॉक आपका लूज है, खुले वाला स्टॉक है कोई बेचने वाला, तो उसको आप अलग एरिया में रखेंगे। All bin cards register should be updated on real time basis. जो बिन कार्ड्स होते हैं, एक तरह का सप्लाई के लिए एक तरह का कार्ड होता है या रजिस्टर होता है, वो अप टू डेट होना चाहिए। The truck shall be unloaded on the same working day of reporting. अगर कोई ट्रक आया है माल से लद करके, मान लो फैक्ट्री माल बन गया, ट्रक आया, तो उसी दिन उसको अनलोड करके आपको स्टोर कर लेना है। Documented self audit shall be conducted by the facility at minimum of once per month, month to monitor quality, pest management and sanitation. महीने में कम से कम एक बार ऑडिट होना चाहिए, सेल्फ ऑडिट, खुद से ही आपको ऑडिट करना है कि प्रॉपर मेंटेनेंस वगैरह है, क्वालिटी या पेस्ट मैनेजमेंट जो कीड़े मकोड़े हैं या सैनिटेशन हाइजीनिक वहाँ प्रॉपर है स्टोरेज एरिया में कि नहीं है। ऐसा नहीं कि जाले में कीड़े मकोड़े, ओ, जाले वगैरह लग गए हैं, कीड़े वगैरह घूम रहे हैं, चूहे घूम रहे हैं, ठीक है, ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए। अब रिटेल की बात कर लें थोड़ा सा अगर, तो stock rotation is essential to avoid spoilage, ठीक है। स्टॉक रोटेशन, जल्दी जल्दी माल बिकना चाहिए आपको, थोड़ा थोड़ा लें करके, जिससे कि चीज़ें खराब ना हो। The first in first out principle must always followed, FIFO को फॉलो करना है। Daily check must be made on short life product, जो जिनकी लाइफ, आ, लाइफ कम होती है, छः महीने की, अठारह महीने की है, तो उनको आपको डेली बेसिस पे चेक करना है जिससे कि वो चीज़ खराब ना हो। Care should be taken to retain any best before dates और कोड, ठीक है, वही बात आ गई जो बेस्ट बिफोर वाला होता है कि दिक्कत क्या होती है, एक लिखा होता है एक्सपायरी और एक होता है बेस्ट बिफोर, ठीक है ना, बेस्ट बिफोर 18 मंथ, तो इस तरह से लिखा रहता है। या तो एक्सपायरी में तो डेट दिख जाती है, अच्छा 23 है, 24 है, 25 है, लेकिन बेस्ट बिफोर 6 महीने 8 महीने लिखा होता है, उसमें कई बार कैलकुलेशन करनी पड़ जाती है कि अच्छा ये 5वें महीने बना है, यहाँ से 18 महीने जोड़ने, तो वो थोड़ा सा कंफ्यूजन आती है, तो उसको आपको ध्यान रखना है। Storage container should be of proper design, जो स्टोरेज कंटेनर होता है जिसके अंदर आप स्टोर किया जाता है, स्टोर करेंगे उसको प्रॉपर डिजाइन का होना चाहिए, ready, cleanable and maintain in good condition, यानी कि आप जहां पे आप कंटेनर में स्टोर कर रहे हैं वो ऐसा होना चाहिए कि आराम से माल सामान निकाल भी सकें, प्रॉपरली हम उसे क्लीन भी कर सकें, ठीक है। ये सब चीज़ें तो हम समझ सकते हैं, खुद से भी लिख सकते हैं चीज़ें। Now cleaning material must be stored in separate area away from food supplements जो होते हैं, जो क्लीन करने वाला मटेरियल है उसको उसी एरिया में नहीं रख देना जहां पे फूड सप्लीमेंट रखा हुआ है। Store non food item separately, अगर कोई नॉन फूड आइटम भी है दुकान में तो उसको आप अलग स्टोर करेंगे, ठीक है। To protect the food supplement from contamination, कंटेमिनेशन से बचाने के लिए, एक्सेलरेटेड डिटोरिएशन या जल्दी खराब ना हो जाए उससे बचाने के लिए, multiplication of food poisoning organism या फूड पॉइजनिंग ऑर्गेनिज्म ग्रो ना कर जाए उस प्रोडक्ट के अंदर, तो आपको करना क्या है, once food deliveries are received, एक बारी जब आपकी दुकान पे सामान आ जाता है, the food should be <coughs> sorry quickly move to one of several storage area. आप जैसे सामान आएगा ना, उसको तुरंत आपको क्या कर देना है, उसको अपने अपने ठिकाने पहुँचा देना है। मान लो आपका दुकान है, उसमें कई तरह के सामान आएँगे, जहाँ पर उसको ड्राई जगह पे रखने वाला सामान है उसे ड्राई स्टोरेज एरिया में पहुँचा देंगे। अगर कोई सामान ठंडे एरिया, एरिया में रखने वाला तो उसका लिए आपने अलग जगह बना रखी होगी, उसको आप रेफ्रिजरेटेड फ्रिज वगैरह में पहुँचा देंगे। तो जो सामान जहाँ का है, अगर लगता है कि उसे वहाँ रखना है कि ड्राई में रखना है कि ठंडी जगह पर रखना है, उसी हिसाब से आप अपने सामान को तुरंत वहाँ पे पहुँचा देंगे। तो ये कुछ आपके क्या है, स्टोरेज के फंक्शंस हो जाएँगे, जो सेम ही गाइडलाइन है, ठीक है। कॉमन कॉमन सेंस की बात है, अगर किसी बच्चे ने कभी मेडिकल शॉप पे भी अगर काम कर रखा है, थोड़ा बहुत नॉलेज है, तो एक बार मेरी बातों को सुनने के बाद आप खुद से भी ये काम लिख सकते हो, है ना। सिंपल सा है, बहुत टफ नहीं है। Now sale of food supplement, sale का क्या है कि बेचने के लिए फसाई क्या बोलती है कि आप बेचोगे कैसे, तो कह रहा है food supplement must be sold only by registered food business operator. Food supplement वही बेचेगा जो कोई भी, आ, फूड बिजनेस ऑपरेटर रजिस्टर्ड होते हैं फसाई से, and must comply with the labelling, यानी कि अल्टीमेटली बात क्या कर रहा है, यानी कि बना करके बेचने की जिम्मेदारी जो होगी किसकी है, and must comply with the labelling and packaging requirement laid down by FSSAI, और उसको कंप्लाई करना है नियम, नियम अनुसार लेबलिंग और पैकेजिंग करनी है, जैसे कि लेड डाउन, जैसे कि बताए गए हैं फसाई में। A license is required for food business operator who want to sell food, ठीक है ना, जिसको फूड बेचना है, फूड सप्लीमेंट बेचना है, उसको एक लाइसेंस चाहिए होता है, ठीक है। फूड सप्लीमेंट क्या है, पाउडर है, कैप्सूल है, टैबलेट है, syrup are forms of food supplement. Plant, cereals और fruit in natural state are not considered as food supplement, इनको हम फूड सप्लीमेंट नहीं कहेंगे, इनको हम एज ए फूड सप्लीमेंट नहीं बेचेंगे। Hormones, steroid, psychiatric medicine are prohibited, uh, from being used in these foods, ठीक है ना। जब आप सेल करते हैं इनका तो हार्मोन्स, स्टीरॉइड या साइकेट्रिक मेडिसिन को, uh, फूड सप्लीमेंट के अंदर ऐड करके नहीं बेच सकते हो। Food supplement must be formulated according to the established principle. Food जो सप्लीमेंट जो आप बेचना चाह रहे हो वो जो प्रिंसिपल एस्टैब्लिश्ड है उन्हीं के अकॉर्डिंग होना चाहिए, तो ही आप उसको बेच सकते हो, ठीक है। अब जब आप उसे बेच रहे हो तो कह रहा है कुछ labelling necessities for sale of food supplement. जब आपको फूड को बेचना है तो कुछ लेबल, कुछ खास प्रकार के लेबल आपको उसके ऊपर मेंशन करने हैं बेचने से पहले। क्या लेबल है? The term health supplement should be mentioned. आपको हेल्थ सप्लीमेंट लिखना ही लिखना है। बात समझ में आ रही है?
आपको हेल्थ सप्लीमेंट लिखना ही लिखना है। एंड एडवाइजरी वार्निंग, एक वार्निंग भी देनी है, नॉट फॉर मेडिसिनल यूज, कि भैया ये दवाई नहीं है कि आप सोचो कि हाँ हमारे में इसकी कमी है या कोई चीज़ हम ये खाएंगे तो ठीक हो जाएंगे। किसी डिजीज को ठीक नहीं करेगा ये, किसी बीमारी को ठीक नहीं करेगा, दवाई नहीं है ये, ठीक है। Should be clearly mention. If the product is a nutraceutical, nutraceuticals ऐसे, अ, जो होते हैं एक तरह के प्रोडक्ट्स होते हैं जो एक तरह के कहीं ना कहीं डिजीज को क्योर करने में मतलब हेल्प करते हैं थोड़े से। The term nutraceuticals and its name should be mention. अगर वो न्यूट्रास्यूटिकल है तो उसका न्यूट्रास्यूटिकल मेंशन होगा और साथ साथ में उसका नाम भी मेंशन होगा कि है क्या चीज वो। If further supplement category exist, अगर सप्लीमेंट के अलावा सप्लीमेंट के अंदर किसी कैटेगरी में कोई फूड है तो उसको लेबल करेंगे। जैसे कि मान लो food for special dietary use, कुछ खास डाइटरी यूज का फूड है वो मेंशन कर दिया, बड़ा बड़ा लिख दिया। Food for special medical purpose, किसी खास मेडिकल पर्पस में है, मतलब मान लो कि आपको ये वाला जो फूड है आपका, आ, खून की कमी में खाना है या आपको, आ, एनर्जी की कमी में खाना है, तो स्पेशल मेंशन कर देंगे, ठीक है, special medical purpose. Probiotic food, अगर प्रोबायोटिक है, ठीक है, etcetera should be used. The goal, goal मतलब उद्देश्य, सब्सटेंस, टारगेट, एज ग्रुप, क्या आपका उद्देश्य है उस प्रोडक्ट को लेकर के, कैसे देना चाह रहे हो, मतलब क्या उस-, उससे होगा क्या, क्या सब्सटेंस उसके अंदर यूज हुआ है, किस एज ग्रुप के लोग उसको यूज करेंगे, वो भी मेंशन होना चाहिए। और डिस्क्लेमर, एक डिस्क्लेमर मतलब कि एक तरह से, आ, आपको डिस्क्लेमर देना है। क्या देना है, जो कि एम्फेसाइज करेगा that the supplement is not substitute for a balance diet, ठीक है, is not substitute for a balance diet should be mentioned. तो एक डिस्क्लेमर देना है आपको, एक तरह का वार्निंग नहीं कहेंगे इसको, डिस्क्लेमर होता है, साफ साफ स्पष्ट तौर पर लिख देना है कि नोट जिसे हम कह सकते हैं कि ये कोई बैलेंस डाइट नहीं कि आप खाना ना खाएं केवल इसको खा लें तो काम हो जाएगा ना, ऐसा नहीं हो सकता भाई, ठीक है ना, ठीक है। कुछ बच्चों के मन में सवाल आता है कि सर क्यों नहीं हो सकता, अगर हम ऐसा कर लें तो इसको तो खा ही सकते हैं। तो बेटा जब हम खाना खाते हैं उसमें फाइबर्स होते हैं, तमाम चीज़ें होती हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो हमको प्रॉपर खाने से ही मिलती है हमारे शरीर को, ये खा करके नहीं मिलेंगी, ठीक है ना, तो इसीलिए ऐसा नहीं होता है, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें हैं यहाँ पर, और है कुछ, ओके। तो ये हमारे पास सेल के अंदर टॉपिक में ये पॉइंट्स आपको मेंशन करने हैं। अगर टॉपिक आता है packaging and labelling of food, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट भी रहेगा थोड़ा सा बाकी टॉपिक के कंपैरिजन में। तो कह रहा है पैकेजिंग और लेबलिंग ऑफ फूड्स को लेकर के कुछ बताएं, मतलब एक तरह से अपनी हेडिंग है सिलेबस में। तो आओ देखें पैकेजिंग एंड, आ, लेबलिंग में क्या लिखना है, समझ लें एक बारी, समझ जाओगे तो इसको फिर मन से लिख ले जाओगे, फिर कोई दिक्कत नहीं आएगी। कह रहा है डेफिनेशन ऑफ लेबल की बात करें, लेबल, लेबल जो उसके ऊपर लगा होता है, ठीक है, has been defined under the act as, act के अंदर लेबल को कैसे डिफाइन किया है, एनी टैग, कोई भी टैग ब्रांड, कोई ब्रांड हो सकता है, मार्क, किसी प्रकार का मार्क हो सकता है, पिक्टोरियल और अदर डिस्क्रिप्टिव मैनर, पिक्चर के रूप में प्रेजेंट किया सकता है, डिस्क्रिप्टिव मैनर के रूप में प्रेजेंट किया सकता है, रिटर्न हो सकता है, प्रिंटेड हो सकता है, स्टेंसिल्ड हो सकता है, छपाई हो सकती है, मतलब मार्क्ड हो सकता है, उसके मार्क को इम्पोज, इम्पोज मतलब होता है उभार, उभरा हुआ होता है कई बार, ठीक है। ग्राफिक हो सकता है, परफोरेटेड हो सकता है, स्टैम्प्ड हो सकता है, इंप्रेस्ड हो सकता है, इंप्रेस मतलब इंप्रेशन छाप छोड़ देता है जो अपनी, और अटैच टू द कंटेनर, या हम चिपका सकते हैं अलग से, कवर लीड हो सकती है, और crown of any food package and includes a product inserts, यहां तक कि प्रोडक्ट के अंदर कोई आप ऐसे पर्ची डाल देते हैं, इसके अंदर सारा कुछ लिखा रहता है, वो सब चीजें किसके अंदर आती हैं, लेबल के अंदर आ जाती हैं। क्लियर है बातें? ओके, तो section 23 of FSS act provides for food packaging and labelling, ठीक है। जब फूड पैकेजिंग लेबलिंग के बारे में सेक्शन 23 में सब कुछ लिखा हुआ है। क्या कह रहा है लेबलिंग में? नो पर्सन सेल मैन्युफैक्चर, कोई भी इंसान मैन्युफैक्चर नहीं करेगा, डिस्ट्रीब्यूट नहीं करेगा, सेल बेचेगा नहीं, any package food supplement which are not marked and labelled in the manner, जिसके ऊपर प्रॉपर लेबलिंग नहीं है, मार्किंग नहीं है, उस तरीके से जैसे कि रूल्स रेगुलेशंस बताए गए हैं। बिना लेबलिंग और मार्किंग जो कि प्रॉपर नहीं है, ऐसे फूड को आप नहीं बेचोगे। The label should not contain any statement, label के अंदर ऐसा कोई भी स्टेटमेंट नहीं होगा जो क्लेम करेगा, क्लेम, uh, स्टेटमेंट, क्लेम डिजाइन और डिवाइस विच इज फॉल्स, किसी प्रकार का जो क्लेम करे या डिजाइन हो या डिवाइस हो जो कि गलत है, ऐसा कोई भी स्टेटमेंट नहीं होगी, और मिसलीडिंग या भटकाए in any particular concerning food product, food product को लेकर के कोई भी स्टेटमेंट, क्लेम या डिजाइन कई बार लगा देते हैं, डिजाइन देखकर हमको लगता है अच्छा ये ऐसा होगा ना, भटकते हैं हम लोग कई बार, या कोई डिवाइस है ना, तो ऐसा कुछ भी चीज हम उसके ऊपर नहीं करेंगे जो कि वो क्या करेगा, मिसलीड करेगा, उसके अंदर जो फूड मौजूद है, फूड सप्लीमेंट मौजूद है, उसको लेकर के भटकाए, ऐसा कुछ नहीं करेंगे। Every food business operator shall ensure that, हर एक फूड बिजनेस ऑपरेटर ये सुनिश्चित करेगा that the labelling and presentation of food, labelling और फूड का जो प्रेजेंटेशन है इंक्लूडिंग देयर शेप, हम लोग फूड सप्लीमेंट को जिस शेप में रख रहे हैं, किस शेप के अंदर पैक करके दे रहे हैं, उसका जो अपीयरेंस है, पैकेजिंग है, एंड पैकेजिंग जो मटेरियल है जो इस्तेमाल कर रहे हैं, द वे आर अरेंज्ड, किस पैटर्न में हम उसको अरेंज करते हैं, and the setting in which they are displayed, और किस तरह की सेटिंग में वो दुकानों पे लगे हुए हैं, डज नॉट मिसलीड कंज्यूमर। ये बहुत बड़ी चीज है, आप लोगों को नहीं पता होगा, आप लोग देखते हो ना करके, जब भी आप मार्केट में कभी जाएंगे, कभी किसी बिग बाजार वगैरह जो होता है या किसी है ना इस टाइप के शोरूम में जाएं, तो वहां पे आप देखेंगे ना स्टार्टिंग में कुछ अलग तरह के प्रोडक्ट लगे होते हैं, बाहर की तरफ कुछ अच्छे लगे होते हैं। जो प्रोडक्ट बिकते ही बिकते हैं वो एकदम अंदर रहते हैं, उन्हें पता वो तो आदमी आके ले ही लेगा। तो जो तरीके होते हैं, तो इस तरीके से आप कुछ भी मतलब वो कह रहा है कि इस तरह का कभी भी कोई चीज़ आप इस्तेमाल नहीं करेंगे जी जो मैं ये नहीं कह रहा कि आप उसको बाहर नहीं रख सकते, रख सकते हैं, लेकिन इस तरीके कई तरह के अरेंजमेंट होते हैं कि कस्टमर भटक जाए कि अच्छा, उसको ऐसा एहसास नहीं होना चाहिए कि अच्छा यार ये तो ये चीज़ ठीक कर देगा या ये चीज़ तो इस चीज़ में काम में आ जाएगी, ऐसी चीज़ का आभास नहीं होना चाहिए। उसकी पैकेजिंग से, उसके शेप से, उसके अपीयरेंस से, उसके वे ऑफ रिप्रेजेंटेशन से इस तरीके का आभास नहीं होना चाहिए। क्लियर है? अब जनरल प्रोविजंस, कुछ प्रावधान है general related labelling and packaging क्या है। Food product should be packed only using approved packaging material. जो जो पैकेजिंग मटेरियल अप्रूव किए गए हैं, आप ऐसा नहीं है किसी भी चीज में लपेट दो, पैक कर दो, दे दो, ऐसा नहीं। जो जो मटेरियल अप्रूव, अप्रूव है, जैसे कैप्सूल के लिए कुछ अप्रूव होगा, सी बोटल्स के लिए कुछ मटेरियल अप्रूव है, जिस प्रकार का मटेरियल अप्रूव है उसी को उसी के अंदर आप पैक करेंगे। A label should be applied in such a manner that it will not become separated from the container. एक जो लेबल है आप उसको इस तरह से अप्लाई करेंगे, है ना, कई बार चिपकाते हैं, कुछ करते हैं कि कंटेनर से छूट ना जाए, अलग ना हो जाए, ठीक है। तो label should be applied, apply किया जाएगा in such a manner that it will not become separated, it will not become separated, वो सेपरेट ना हो जाए फ्रॉम द कंटेनर, कंटेनर से। द पर्टिकुलर ऑफ डिक्लेरेशन, जो आप डिक्लेरेशन दे रहे हैं जिन जिन पर्टिकुलर का जिन जिन बारे में, required must be given in English और हिंदी, उसको आप इंग्लिश या हिंदी में देंगे इन देवनागरी स्क्रिप्ट। एडिशनली इसके अलावा हिंदी इंग्लिश के अलावा other regional language may be used for declaration on label, मतलब इन दोनों के अलावा आप दूसरी लैंग्वेज यूज कर सकते हैं, बट ये दोनों कंपलसरी हैं, ये दोनों कंपलसरी हैं। Content of label must be clear, जो कंटेंट होगा वो पूरा क्लियर क्लियर होना चाहिए, स्पष्ट दिखना चाहिए, प्रोमिनेंट एकदम विजिबल होना चाहिए, प्रोमिनेंट है ना, एकदम प्रोमिनेंट कहते हैं एकदम जो एकदम असर डाले देखते ही। इनडेलिबल, अमिट जो मिटाया ना जा सके, ऐसा ना कि कुछ लगा हुआ है धुल जाए, पानी गिर जाए, छूट जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए। And readily legible by the consumer, और तुरंत कंज्यूमर के द्वारा इजीली पढ़ के समझ में आए, under normal conditions of purchase and use, ठीक है। नॉर्मल कंडीशन जो रहती है उसके अंतर्गत आपको क्लियर होना चाहिए, प्रोमिनेंट होना चाहिए, इन इनडेलिबल होना चाहिए एंड रेडिली लेजिबल होना चाहिए। क्लियर होगी बातें। अब उसके बाद बात आती है आखिरकार उसके ऊपर लिखना क्या क्या है लेबल पे। तो mandatory declaration on product of manufacturers, क्या क्या डिक्लेरेशन आपको देनी देनी है। नेम ऑफ फूड, कौन सा फूड है या food supplement, list of ingredients, ठीक है, descending order of their composition with appropriate ingredient, descending order of their composition है ना, ए बी सी डी में आप दे देंगे। न्यूट्रिशनल इंफॉर्मेशन पर 100 ग्राम, पर 100 एम एल और पर serving of the product. पर 100 ग्राम में आपको कितना मिलेगा, 100 एम एल में कितना मिलेगा, या आप एक चम्मच खाते हैं तो उसमें आपको कितना मिल जाएगा, इस टाइप से आपको इंस्ट्रक्शन देने हैं। Declaration regarding vegetarian, non vegetarian in the form of logo. Logo ना देखा होगा, लोगो लगा होता है, एक पे इस तरह से रहता है, ग्रीन रहता है, किसी पर रेड रहता है, इस टाइप से लोगो रहते हैं, तो वो वेजिटेरियन है कि नॉन वेजिटेरियन है। डिक्लेरेशन रिगार्डिंग फूड एडिटिव्स, कौन कौन से एडिशनल चीजें आपने डाली हैं, class name and international numerical system numbers, ठीक है ना, कि आप लोगों ने किस किस प्रकार के उसमें एडिटिव्स इस्तेमाल किए हैं, कौन सा शुगर है, कौन सा कलर है, क्या चीजें इस्तेमाल करी है, वो सब मेंशन करना है। Full name and complete address of the manufacturer, packer और इंपोर्टर, ठीक है, उसका पूरा नाम और एड्रेस होगा। Net quantity of the product, जो नेट क्वांटिटी है ये पैकिंग वाले कंटेनर के अलावा जो नेट क्वांटिटी होती है वो होती है। एलर्जन इंफॉर्मेशन, <clears throat> अगर कोई खास केमिकल आप इस्तेमाल कर रहे हैं जिससे कि बहुत ज्यादा लोगों को एलर्जी रहती है तो वो आप यहाँ मेंशन करेंगे। Lot code, batch identification number ये भी मेंशन करेंगे। डेट ऑफ मैन्युफैक्चर और पैकिंग ये भी मेंशन करेंगे। बेस्ट बिफोर या यूज बाय डेट ये भी, अ, मेंशन करेंगे, ठीक है। फसाई लोगो होना चाहिए उसके ऊपर, लाइसेंस नंबर होना चाहिए ना, फसाई का लोगो जो रहता है वो उसके ऊपर होना चाहिए। Instruction for use if any, अगर यूज करने का कोई इंस्ट्रक्शन है दवाई को खास तरीके का तो वो उसके ऊपर वहां मेंशन होना चाहिए। Country of origin in case imported produce product, in case of imported produce only, यानी कि जो प्रोडक्शन या जो प्रोडक्ट इंपोर्टेड प्रोडक्ट होना चाहिए। कोई प्रोडक्ट इंपोर्ट कर रहे हैं दूसरे कंट्री से लेकर के आ रहे हैं तो उसका कंट्री ऑफ ओरिजिन भी वहां पर क्या होना चाहिए, मेंशन होना चाहिए। क्लियर है बातें? ठीक है। अब बात करते हैं प्रोहिबिशन की, यानी कि क्या-क्या चीज की मनाही है, किस तरह की सेल की मनाही है, ठीक है। तो सर्टन रेस्ट्रिक्शंस और prohibitions on product labelling, labelling को लेकर के कुछ रेस्ट्रिक्शंस हैं। क्या रेस्ट्रिक्शंस हैं? Label not to use word implying recommendations by medical profession, इस तरह से आप उसके ऊपर मेंशन नहीं कर सकते हैं कि रिकमेंडेशन बाय मेडिकल प्रोफेशन, यानी कि डॉक्टर लोग इसको प्रिस्क्राइब कर रहे हैं, ऐसा मेंशन नहीं करेंगे। अनऑथराइज यूज ऑफ वर्ड्स और picture showing imitation is prohibited. Unauthorised word, जो वर्ड्स अनऑथराइज हैं एक्ट के अंदर उनका आप यूज नहीं करेंगे, या किसी चीज की नकल करता हुआ कोई शब्द या चित्र है उसका इस्तेमाल नहीं करेंगे। जैसे कि for example in case a product is substitute for any food, ठीक है, तो जैसे कि, आ, कोई भी फूड जो दूसरे के लिए सब्स्टिट्यूट है, एक फूड दूसरे फूड के लिए जब सब्स्टिट्यूट होता है तो आप उसमें किसी पिक्चर या उसका नकल नहीं करेंगे कि हाँ ये वही चीज है। जैसे कि for example fruit juice without any fruit, fruit juice लिखा है पर उसके अंदर कोई भी फ्रूट नहीं है, ठीक है, and made up of fruit flavour, लेकिन उसके अंदर फ्रूट का फ्लेवर पड़ा हुआ है, तो आप उसके अंदर उस फ्रूट का डायग्राम या वो चीज इस्तेमाल नहीं करेंगे कि हाँ जिससे कि भटके लोग कि हाँ ये तो इसी फ्रूट का बना हुआ है, है ना। कोई आपने फ्रूट बनाया उसमें उसका फ्लेवर डाल दिया केवल, लेकिन फ्रूट है ही नहीं उसके अंदर, तो आप उसके ऊपर उस फ्रूट का पिक्चर या उस फ्रूट का नाम मेंशन नहीं करेंगे, ठीक है। Now food supplement advertisement shall not be misleading और कॉन्ट्रावीनिंग। जो फूड सप्लीमेंट के एडवर्टाइजमेंट्स वगैरह होते हैं वो मिसलीडिंग या कॉन्ट्रावीनिंग, उल्लंघन करते हुए नहीं होने चाहिए, जो कि एफएस एक्ट के अकॉर्डिंग है। बात समझ में आई?
क्लियर है बातें? तो ये था अपना फूड सप्लीमेंट को लेकर के चैप्टर, ठीक है। इसके नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप लोग उस नोट्स को डाउनलोड भी कर रहे हैं, मुझे पता है, लेकिन कुछ बच्चे कंफ्यूज रहते हैं, उनके लिए बता देता हूं, सारे के हर लेक्चर में नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, नोट्स का लिंक, ठीक है ना। ये मेरा नंबर है, कभी कोई प्रॉब्लम आती है तो कॉल कर लेना, ठीक है। बाद बाकी हमारा ऐप है Mind Nurture, जहां से आप, ठीक है, lectures, notes, questions, live classes, doubts वगैरह आपके जो रहते हैं, एमसीक्यू क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर सकते हो, ठीक है ना, टेस्ट वगैरह वहां से दे सकते हो, तमाम चीजें, यानी कि एक तरह से कंप्लीट आपकी पढ़ाई मौजूद है हमारी एप्लीकेशंस पर, ठीक है। लेक्चर नोट्स के अलावा वहां पे लाइव क्लासेस और टेस्ट और क्वेश्चंस वगैरह जो इंपॉर्टेंट रहते हैं वो अवेलेबल रहते हैं आप लोगों के लिए, जिसका प्राइस केवल कितना है, ग्यारह सौ रुपए, ठीक है। तो करना क्या है, पढ़ाई करनी है और रिवाइज करना है। ओके, ऑल द बेस्ट।